नमस्कार आप देखरें नीजवल इलिया आपके साथ मैं हूं का जोल नरायन शुरुवात करेंगे खबरों की उत्तर परदेश के मुख्य मंत्री योगी आदेतना तीन महीं से तीन दिन के दौरे पर उत्रा खणा रही है इसरान वो यमकेश्वर में महा योगी गुरु गुरकनात महा विद्याले विध्यानी का दौरा करेंगे पांच माई को अद्वार में उत्तर प्रदेश परतक निगम के भागी रथी परतक आवास ग्रहे का लोकारपण करेंगे साथ ही सीम योगी और उत्राखंड के सीम पुशकर सिंग धामी के साथ पाच मई को यूपी परटक निगम के भागी रती परटक आवाज ग्रह का लुकारपण भी करेंगे तो तीन दिवसिये उत्राखंड दौरे पर योगी आदित्तनाथ रहने वाले हैं जहां पर तमाम कालिक्ट्वमों का हिस्सा बनेंगे और यहां पुशकर सिंग धामी से भी उनकी मुलाकात होगे बताया जा रहा है कि दोनों मुखे मंत्री भागी रती परेटर का वाज ग्रह कालुकारपण साथ में ही करेंगे तो सियम योगी का उत्राखंड दौरा अपने आप में बेहद महत्तोपून बताया जा रहा है जुरानमु यमकेश्वर में महायोगी गुरु गुरकनात महाविद्याले विध्यानी का दौरा कर सकते है इसके बाद चार मेई को वो अपने ग्रहे ब्लॉक यमकेश्वर के बिठ्चानी सिद्गुरु गुरकनात मावेद्याले में आजुत कारक्रम में हिस्सा लेंगे और इसी कबर पर जादा अपडेट कीने उत्राखंड और बियोरो चीफ सुभाष हमारे साथ लाइफ जुड़ गए हैं सुभाष तीन दिवस्याय योगी अध्यतनाग का उत्राखंड दौरा क्या-क्या कारक्रम ढहने वाले हैं और इन तीन दिन को कितना महतपूर्ण माना जाए परिसंपत्यों के बटवारे को लेकर जो पिछले लंबे समय से जब से उत्तर प्रदेश ते उत्रा खंडालाग हुआ है तब से लेकर आभी तक परिसंपत्यों का बटवारा नहीं हुआ है और यहीं बज़ा है कि तमाम दोनों ही राज्य चाहते थे कि उनके जो पर इसमपत्य हैं उनका बटवारा भी हो लेकिन उसमें महतपूर्ण चीज़ यह है कि योगी अदियनाद कल उत्रा खंड पहुंचेंगे और तीन दिवर से उनका दोरा रहेगा सबसे पहले महायोगी ग परेटन सहल का जो गेस्टाउस है उसका लोकारपन करेंगे जिसमें उत्रा खंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंग्धामी भी मौजूद रहेंगे और कुल मिलाकर यह कहा जा सकता है कि काफ़ी महतपूर्ण दोरे के स्थर पर इसको देखा जा सकता है क्योंकि परी संपत दोरा योगी आदितनार का उत्राखंड में होने वाला है इसमें यह सारे जो मामले हैं वो सुलच जाएंगे ऐसी क्या उमीद हो सकती है बिल्कुल यह कहा जा सकता है कि नवंबर में इससे पहले यह बैठक हुई थी और यह उमीद की जा रही थी कि तमाम जो परी संपत्ती या परी सीमन के तमाम जो भी मुद्दे थे सहे वो नहरों के हों रोडवेज के हों या फिर अन्या जो भी थे उन सभी को जल से जल पूरा कर लिया जाएगा लेकिन क्योंकि काफी लंबे अरसे से यह परी संपत्ती का विवाद चल रहा था और उमीद यह की जा रही थी कि जो डबल इंजन की सरकार है केंदर और राज में तुलजा लिया जायगा हैं परम चुम नहरों के मुद्दे हो या फिर जो बीड़ों को मुद्द्यों मुद्द जाया कर जयाया है कि जल से जल अरसे संपत्ती के मौ प अंकर कर लिया जाया जाया है कि अब उमीद यह की जा रहे हैं कि हर्दवार में जो महत्वपोन बैटक होनी है जिसमें उत्रप्रदेश के मुख्यमंत्री योग अधिनाद भी होंगे उत्राखंड के मुख्यमंत्री फुष्कर सिंध्धामी में मौजूद होंगे तो इस बैटक में कहीं न कहीं जो मुद्धे अभी तक फसे वेते हैं रुके वेते हैं जिसमें अभी विवाज चल रहा था उन मुद्धों को जल्द सुलचा लिया जाएगा बिल्कुर सुभाश और लगनों से शुभाम पांडे भी हमार साथ जुड़ गए हैं शुभाम योगी आगे तना तीन दिवस्य दोरे पर उत्राखंड जा रहे हैं उत्राखंड में जन्में हैं और उसके बाद यूपी की कमान उनने समहली है दूसरी बार समहली है उमीद क क्या लग रही है पहले तो बताई कि मिनिट टू मिनिट कारिक्रम क्या रहने वाला है उनका किते बजे वो निकलेंगे किते बजे उत्राखंड पहुंच जाएंगे इसके बाद जो परिसंपत्य का जिक्र मैं और सुभाश शुभी अभी कर रहे थे किसको लेकर तमाम जो ल शुभब मेरी अवाज आ रही है आपको तो शुभबम तक मेरी अवाज नहीं पहुच पारी है सुभाश वी मैं आपका रूप करूंगी आपने अभी जिक्र किया कि हो सकता है कि इन तमाम मुद्दों को लेकर चर्चा हो इसके अलाव़ देखा जैसे कि अभी मैंने जिक्र किया कि उत्राखंड में ही जुन में हैं उत्राखंड के बेटे हैं और दो बार से यूपी की कमान सभाल रहे हैं ऐसे में लोगों को बहुत जादा उमीद हो जाती है लोग इमोशनली भी बहुत जादा अटाच हो जाते हैं जी बिलकुल उमीद के वर योगी अधियतनाज से नहीं है बलकि उमीद बीजेपी सरकार से है क्योंकि केंद्र में भी बीजेपी की सरकार है उत्राखंड में भी बीजेपी की सरकार है जब तीनों ही जगा चाहे वो केंद्र में हो या दोनों राजियों में जब एक ही पार प्रवेंदर रावत सरकार में भी उत्रप्रदेश पहुंचे थे उन्होंने वहां सीम के साथ ही इस अभी तमाम अधिकारियों से भी बात्चीत की ती और कोशिश की जा रही थी कि शायद पर इस संपत्ति के जो मामले है वो जल्द नहीं पढ़ जाएंगा और उसके बाद उ परिसंपत्ति के विवाद है उस तो इलजने बहुत जरूरी है यदि वो इस तो इलजते हैं तो प्रदेश को भी इससे काफी फाइदा उगा इस तो परिसंपत्ति है रहा है वीडियो में यू अक पेड़ से बंधा नज़र आ रहा है लोगों के सामने छोड़ने के बिंति कर रहा है वीडियो वाराल होने के बाद पुलिस प्रशासर में हटकम मज़ गया पुलिस दोनों पक्षों को ठाने पर लाकर पूश्टाच कर रही है मेडिया पर एक वेडियो वाराल है जिसमें एक बेक को पेड़ से बंधा गया है जब इस प्रकर्ण की जान की गई तो इसका नाम नंके उर्फ सरपंच 89 ग्राम पंडिक खुरवा थाना इक्यात्व का निवासी है और इसके गाउं के बगल के ही कुछ लोगों द्वारा इसे चोर समझ कर पेड़ से बंधा गया और इसके साथ मार्पिट भी की गई है इस जानकारी पर थाना इक्यात्व में सुसंका धराओं में अभियोग पंजिकित करते में पांच नों की ग्रपदारी की गई है इस प्रकरण में अन्यविधिक कारवाई प्रचलित है लक्सर में सुच्टा ठेके का नविनी करण ना होने को लेकर पालिका के अस्थाई सफाई कर्मियों ने मजदूर दिवस पर पालिका परिशासन के खलाब धरने पर बैट गए मजदूरों ने बताया कि लक्सर नगरपालिका परिश्ट के बॉर्डों में आउट्सोर्सिंग ठेके पर रखे गए मजदूरों से सफाई का कारे किया जाता है सफाई कर्मियों ने कहा कि ठेके कर नमनी करना ना होने की वज़ों से उनके द्वारा धरना दिया जा रहा है ना हिकरमचारियों को बोताल पर अनिस्थीत कारेन हरताल पर जाना पड़ रहा है मस्दूर दिवस्कित के दिन हमारे किरमचारियों को करना पड़ी विकलने लिखिट मेंब प्रात्रा पत्र नो के शवसेतनंस ने and लॉत पर ने हैं इस प्रक्रण के खुलासे पर हिज़स्पी ने 15,000 और डियाईजी ने 20,000 रुपे फुरिस्ट्रीम को इनाम देने की खुशना की है गुम्शुकीता, श्री भॉनो स्यामी है, एक मूल रूप से बिहार करेने वाले हैं यहां पर सुभाष्ट नगर गासमंडी के पास आटो रिक्षा और दिहाडी मजदूरिया ऐसे काम करते हैं 11 साल पूर्व जो है, तेईस साथ 2011 उसको यह रहस्य पर रूप से गायब है लेकिन उसकी वाइफ को यह अन्तिव रिकोर्ट स्विकार महीं हुआ है, और उसने कोर्ट में चालेंज करा और उसको वापस री इंवेश्टियेशन में लगा 3-4 साल पहले ही ला दिया था, उने कहीं सालों से यह री इंवेश्टियेशन में चली रहता आप सभी को बता है कि मानलिये DGP महदे की नेत्रतों में और PHQ के द्वारा दो बड़े अभियाद चलाया जा रहे है पहला अभियाद है तीन साल से अधिक सभी विवेश्टनाओं का सफल पूरवक रूप से निस्तारण करना दूसरा अभियाद है अग्याद शाव का सिनाख करके अगरिम कारवाही करना सोनबत पुलिस ने आवएद शराब की फेक्ट्री का भंड़ा फोर किया पुलिस टेया अनपरा थानाशेत्र केंतरगात अनपरा गाउं में आवए तरीके से संजाली थो रहे ही शराब बराने के फेक्ट्री पर शाप बारे करके आच लोगों को गिरफतार कर लिया है जहां उनके पास भारी मात्रा में आवए दिशराब बराने का उपकरन बरामत किया गया घणे खास बात ये है कि जो देशी सराब की दुकान है उसके माध्यम से भी इस अवाध सराब के भ lass लिक्ति की और इसमें जो अनील जयाशवाल है तो उसके लिफिकरई के नाम पर अक्रि में ये supervis गयार्य दूकान है और और उसके चाचा जो इसमेt गिरफतार हुए है राम नरह जायशवाद को उंकिरी की रफ्तारी हुई है वोगी उस्पस्तिंचालित रखते हैं कि विकान से भी यह अवैसरा परामाद हुए इसमें आकास कुमार और निटेश के लोग पहले भी जा चुके हैं आप कारी से सम्मादित पर करनों है और इसमें जो निट जो बोली के नरायन बगट प्रखंट का ती दुर्गम शेतर जी जोनी बुडेरा में जन तंटर कॉलेज के लिए जन सयोग से निर्मेत भवे प्रदेश द्वार के रुकारपण के अफसर पर चात्र चात्रावने सांस्कुतिक कारक्रम किये समोके पर वहां प्रवासी गण भी उपस्तित रहे जनोंने विदेश में रहते हुए स्विद्याले के लिए हर संभव सही हो किया उत्राकर्ण में चारधा मियात्रा का बड़ा पैत्व है जहां बदिनाद, किदानाद, गंगोत्री और यमिनोत्री चार तीरत इस्ताल करोडों लोगों की आस्ता का प्रमू केंद्र है हर साल अप्रेल मईस से अक्टूबर तक चारधाम यात्रा के दुरान गंगा मया के दर्शन करने के लिए लाखोश रधालू या आते हैं मागंगा की दोरी छे महा शीतकार प्रवास के बाद मुखी मर्ज से गंगोतरी धाम के लिए रवाना हो गई अर दोई कि शाबाद कुद्वाली शेतर में रविवार्ग पहर को एक दर्दनाक हाथा हो गया जोहां बाइसवार तीन लोगों को कंटेनर से कुचल कर दर्दनाक मौत हो गई वही एक पांट साल के बच्चे कंभी रूप से गायल हो गयी सड़क खाथसे में दो भाईयों की मौत हो गई थी जबकि दस लोग खायल है जिसमें से तीन लोगों की ततकाली मिर्त्य हो गई है एक बच्की उसने कंभीर रूप से गायल है संदकपी नगर की नगरपाली का परिश्रत खरीलाबाद में लोग जाम के समस्था से जूच रही है जहां सडकों पर पट्री वेवसाई से लेकर दुकानदारों का अतिकरमन है सडकों पर एक तरफ वेवसाईयों का अतिकरमन तो दूसरी और पुलिस के चौलान का डर इस समय हम मौजूद हैं नगरपाली का खलीलाबाद में और आप देख सकते हैं कि क्या मंजर है यहां फुटपात पर वेवसाईयों का कबजा है और पार्किंग की बड़ी समस्या है लोगों को दोचार होना पड़ता है दूसरी तरफ संतकबीर नगर की जो पुलिस है वो मॉबाइल लेके चालान काटने में लगी रहती है एक तरफ व्यापारी अपने सौदेक में फाइदा ढूट रहे हैं तो वहीं उत्तर प्रदेश की पुलिस अपना राजस बढ़ाने में लगी है समस्या है आम लोगों के लिए कि वो कहा पार्क करें और कैसे चालान से निजात पाएंगे दिखाना चाहेंगे यह नजारा है यहां किस तरह से फुट पार्क पे जो है दुकाने लगी हुई है और फुट पार्क पे अगर दुकाने लगी रहेंगी यह ठेलों का कबजा होगा तो जाहिर सी बात है आम नागरी गाड़ी अपनी कहाँ पार्क करेगा और आपको बताते चले कि खलीलाबाद सहर में कहीं भी पार्किंग की ब्याउसा नहीं है और सडके पुर्टपाद ब्याउसाईयों के चलते जो है सकरी होती जा रही है दूसरी सब देखेंगे यह जाम से दो चार होना पड़ता है लोगों को और पुलिस है पुलिस अपने काम में लगी रहती है राजस बढ़ाने के काम में पुलिस लगातार जो है लगी रहती है इसी मुद्धे पर बात करने के लिए हमारे साथ जो है यहां के लोग है उनी से जानते हैं कि आखिर क्या मानते हैं यह लोग आप क्या मानते हैं प्रदीब जी कि इस तरह से फुटपात पे अगर कब्जा है आम नागरीक अपनी गाड़ी कहां पार कर गाए दूसरी तरफ जो है पुलिस मोबाइल लेके चैलान काटने में लगी रहती है तो किस तरह का यह म कर दे क का यहां पर स्टेंडर रहा है और जिसकी वह से आए दिन जनता को श्ब्सक्राइब करना पड़ता है बड़ी दूरगटनाय होती है लोग चोटील होते हैं और प्रसासन चीज का भी दूर्पियोग करती है कि यहाँ पर चोटे-चोटे हमारी फुटपात पे तमाम यहां पर जो प्रसासन उसको किसी तरीके से सिस्टम एडॉप्ट करना चाहिए जिससे आए दिन जनता को चोटे बच्चों को और पढ़ले वाले हमारे विद्यारतियों को जो इसकूल आते हैं जाम का सिकार होते हैं उन्हें और तमाब हमारी महिलाएं हैं उनको दिक्कतन हो और दूसरी चीजा और आपका ध्याना किश्कनाना चाहते हैं छुट्टे पसू भी यहां गूमते हैं बड़े-बड़े साड़ है आए दिन महिलाओं को ब्रिद्जनों को उठा के पड़क देते हैं और चोटील होते बुल्डोजर चला जाए बुल्डोजर किसी समस्या का निदान नहीं होता है इनको अगर हम प्लानिंग के तहत अगर इनको सुषजित और नियमों के तहत और इनको हम ब्यवस्ता दे तो हमारे चोटे-चोटे फुटपात के व्यापारी भी संतुश रहेंगे और आने वाल जो समस्या हैं उसको भी आउस्तित करके लोगों को आम लोगों को निजाद मिलनी चाहिए कैमरा परसंद मुहमद हुसाइन के साथ हेमन सिंग निउस वर्ल इंडिया संद कभी नहीं और इसे के साथ फिलाल कबरों में इतना ही आप बनी रही है निउस वर्ल इंडिया के साथ